नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम कुछ क्रिप्टोकरेंसियों के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि वे कैसे काम करती हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस में मदद मिलती है तो कृपया उन्हें लाइक और शेयर करें। हम क्रिप्टोकरेंसियों के बारे में सटीक जानकारी प्रदान करने का प्रयास करेंगे। ये हमारी व्यक्तिगत राय है, तो चलो शुरू करते हैं। हाँ, चलो इसे और नज़दीक से देखते हैं। रियो के संदर्भ में क्या स्थिति है? वर्तमान में मूल्य लगभग 16 सेंट के आसपास है। यदि हम इसे केवल 15 से 16 सेंट तक के बीच की दिशा से देखें तो हम 4595% की वृद्धि की बात कर रहे हैं। ऊपरी सीमा पर हम 5000% से अधिक की बात कर रहे हैं और यहाँ बॉक्स नंबर वन पर यह लगभग 1800% है। लेकिन अधिक संभावना है कि 3000% के बॉक्स पर हमें वाकई ध्यान केंद्रित करना चाहिए। इसलिए हमें लगभग पाँच डॉलर और सत्ताईस सेंट के चारों ओर एक नज़दीकी नज़र डालनी चाहिए। हाँ, जैसा हमेशा होता है, सब कुछ पूर्वानुमानित होता है और यहाँ पर विस्तार स्तर संरेखित होते हैं, जिसका मतलब है कि सिक्का प्रदर्शन करने लगे तो ये एब्सोल्यूट मिनिमम लक्ष्य है। इसलिए चरम पर हम लगभग 5000% को देख रहे हैं। ये 5000% सिक्के की कितनी भी दूर जा सकती है, हमारे ख्याल में रियो के प्रदर्शन के लिए महत्वपूर्ण होने चाहिए। हाँ, सिक्कों को सफल होने के लिए उन्हें अपनी बुलिश परंपरा भी बनानी पड़ती है, अगर उन्हें इसे बनाने का सामर्थ्य मिलता है। हम वाकई देखते हैं कि रियो को उस पंप करने की संभावना है। हम जल्द ही देखेंगे कि हम कहां प्रवेश कर सकते हैं। सामान्य रूप से लाल बॉक्स को ध्यान में रखना महत्वपूर्ण होता है, हम ये स्पष्ट करना चाहते हैं। लेकिन आखिरकार अगर कोई किसी को 50x का उल्लेख करता है तो हम उसे तुरंत ले लेंगे और साइन अप कर लेंगे। अब वापस दैनिक आधार पर जाते हैं और पूरे myria को देखते हैं। तो वर्तमान में हमें निम्नलिखित संरचना में अग्रसर होने का अवसर है, लगभग 15 से 21 सेंट के आसपास। इसका मतलब है कि अगर हम देखते हैं कि रियो के लिए लगभग 70 सेंट क्षेत्र में अगला प्रेस आता है, तो हम ये स्पष्ट करना चाहते हैं कि हम खाते में हैं, और आप भी खुद के लिए समान लक्ष्य बॉक्स का उपयोग कर सकते हैं अगर हम सिक्कों के बारे में इतनी बार चर्चा नहीं करते, क्योंकि आखिरकार हर दिन हम कितनी भी सिक्कों की चर्चा कर सकते हैं। लेकिन अब थोड़ी देर के लिए रियो के बारे में, अगर हम 70 सेंट के आसपास पहुंचते हैं, जिसे हम अगले एक से तीन महीनों में देखने की उम्मीद करते हैं, तो आपका खाते में होने का अंदाजा हो सकता है। फिर लगभग 40 सेंट के आसपास कमी की उम्मीद है। यह आज का क्रिप्टो अपडेट है हमारी तरफ से। हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे वीडियो से लाभ उठा रहे हैं। अगर आप इसे कर रहे हैं तो कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे दैनिक क्रिप्टो अपडेट्स प्राप्त कर सकें। धन्यवाद दोस्तों, और अगले वीडियो में मिलें।